Hi guys and welcome back to your own channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 24th of December 2020. तो गाइस आज है तारीख 24 दिसंबर 2020 और है थर्सडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे। बट गाइस लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये The Hindu newspaper चाहिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आपको करना क्या है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. ठीक है, बिल्कुल सेम चैनल का नाम टाइप करना है और यहाँ पर आप लोगों को ये चैनल दिख जाएगा। सिंपल है, यहाँ पे क्लिक करो और नीचे यहाँ पर ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर, ठीक है, ज्वाइन कर लेना। और अगर आप लोग को इस तरीके से चैनल नहीं मिलता है तो दूसरा ऑप्शन क्या है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, उस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। देखो यहाँ पर डेली बेसिस पे The Hindu की पीडीएफ मिल जाती है। कल का The Hindu upload हो चुका है, आज का भी पहले वीडियो अपलोड हो जाएगी, उसके बाद न्यूज़पेपर भी अपलोड हो जाएगा। ओके, तो आप जाकर इसको ज्वाइन कर सकते हो। नाउ बढ़ेंगे लेक्चर में आगे। और गाइज आगे बढ़ने से पहले अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आप सारी की सारी वीडियो की नोटिफिकेशन ले सको। देखो होता क्या है, बेल आइकन बच्चे प्रेस नहीं करते हैं, फिर उनके पास जो है नोटिफिकेशन नहीं आ पाती है वीडियो की, तो आप बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन कर लेना। ओके ना उसके बाद आगे बढ़ेंगे और हमेशा की तरह हम लोग डिस्कशन स्टार्ट करेंगे एक मैप के क्वेश्चन के साथ। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है यूके को, यूनाइटेड किंगडम को देखना है, क्योंकि यूके बहुत ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है, पूरे न्यूज़पेपर में यूके यूके कवर करा गया है। तो इसको जाकर मैप के अंदर देखना और इसकी एग्जैक्ट लोकेशन क्या है ये आप लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है। और यूके किस किस से अपना बॉर्डर शेयर करता है वो उन सभी के नेम नीचे कमेंट सेक्शन में बताने हैं, जिससे आप लोग लंबे समय तक याद रख सकते हो और आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, नाउ आते हैं पेज नंबर वन के ऊपर। पेज नंबर वन पे देखेंगे कुछ थोड़ा सा अपडेशन है फार्मर प्रोटेस्ट को लेकर। अभी आप लोगों को मालूम होगा फार्मर प्रोटेस्ट चल रहा है, सभी लोगों को मालूम है। अब फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं, क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं? क्योंकि जो सेंटर है, केंद्र सरकार है, उसने हाल ही में तीन तीन फार्म बिल्स को पास किया था। ठीक है, उन तीन फार्म बिल्स के अगेंस्ट ये फार्मर्स प्रदर्शन कर रहे हैं। और फार्मर्स जो हैं उनकी मांग ये है कि जो ये तीन बिल पास करे गए हैं केंद्र सरकार के द्वारा, ये बिल वापस कर लिए जाएँ। ठीक है, इन बिल को वापस वैसे ही हटा दिया जाए और जैसे चल रहा था पहले वैसे ही चलता रहे, इनकी मांग ये है ना। उसमें एक थोड़ा सा अपडेशन क्या है, संयुक्त किसान मोर्चा, इन्होंने रिजेक्ट कर दिया गवर्नमेंट ने, जो हमारी सरकार है उन्होंने ऑफर किया, उन्होंने बोला चलो हम लोग आपस में बैठकर बातचीत कर लेंगे। सरकार ने बोला, गवर्नमेंट ने बोला फार्मर से आपस में बैठकर बातचीत करी जाएगी इस चीज़ के ऊपर, प्रोटेस्ट क्यों चल रहा है इसके बारे में, ठीक है, आपस में बातचीत करके हम लोग सुलझा लेंगे। लेकिन उसको देखते हुए फार्मर्स उन सब चीज़ों को रिजेक्ट कर रहे हैं, गवर्नमेंट की इन बातों को रिजेक्ट कर रहे हैं। सीधे सीधे फार्मर कह रहे हैं कि हम कोई बातचीत नहीं करने वाले, सीधी एक मांग है, इन तीनों फार्म बिल्स को हटाया जाए तो हटाया जाए, सीधी एक मांग है, कोई यहाँ पर बातचीत नहीं होगी। ऐसे यहाँ पे बताया गया है, देखो संयुक्त किसान मोर्चा ने रिजेक्ट कर दिया गवर्नमेंट का ऑफर टू रिज्यूम टॉक्स। ठीक है, तो यहाँ पर बातचीत अब कुछ नहीं होगी, डायरेक्टली इनका ये कहना है कि ये लोग चाहते हैं कि जो भी ये एंटी फार्मर लॉज हैं उनको डायरेक्ट विड्रॉ करा जाए, हटाई दिए जाएँ बस, और कुछ नहीं चाहते। तो इसके अंदर बस थोड़ा सा अपडेशन यही था और यहाँ पर और इतना कुछ है नहीं इस आर्टिकल के अंदर डिस्कस करने के लिए। और आज का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, पूरे न्यूज़पेपर का मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये। ये आर्टिकल मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा ओवरव्यू देता हूँ ये है क्या, और फिर उसके बाद आगे चल के हम इसको डिस्कस करेंगे। पेज नंबर एट के ऊपर इस आर्टिकल को दिया गया है। देखो, एक केर्न एनर्जी कर कर है। केर्न एनर्जी ये एक आप कह सकते हो ऑयल और गैस का एक्सप्लोरेशन कंपनी है जो कि इंडिया के अंदर भी थी। इन्होंने इन्होंने गैस और ऑयल और गैस को एक्सप्लोर किया। तो इंडिया के बीच में और इस केर्न एनर्जी कंपनी के बीच में टसल हो गया, इन दोनों के बीच में केस पहुंच गया, आप सब केस चल गया और वो केस जो है वो पहुंच गया PCA, permanent court of arbitration. Permanent court of arbitration कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर हुआ है हेग में, ठीक है, हेग में, नीदरलैंड में, ठीक है। अब यहाँ पे ये जब पीसीए पहुँचा तो वहाँ पर जो डिसीजन लिया गया और वहाँ पर जो केस का आप कह सकते हो निपटा वो केस, और केस निपटने के साथ साथ ये बताया गया जो केर्न एनर्जी है वो जीत चुका है ये केस और इंडिया हार चुका है ये केस, और इंडिया को यहाँ पर पे करने पड़ सकते हैं ten thousand two hundred and forty seven crore rupees, दस हज़ार दो सौ सैंतालीस करोड़ रुपए पे करने पड़े सकते हैं इंडिया को, ठीक है, इस कंपनी को देना पड़ सकता है। ऐसा क्यों? देखो हुआ क्या था, इंडिया ने इस कंपनी के ऊपर रेट्रोस्पेक्टिवली आप कह सकते हो टैक्स वगैरह लगा दिए थे, ठीक है। अब ये रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स क्या होता है, देखो एक बिल्कुल हमने जो है आज से डेढ़ दो महीने पहले एक एक केस हो रहा था, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर था, वोडाफोन वाला, है ना। तो वोडाफोन पे भी क्या करा गया था, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स लगाया गया था। अब ये रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स क्या टैक्स क्या होता है मैं आप लोगों को बताता हूँ, यहाँ पर आरटी लिख देता हूँ मैं। यानी कि मान लो जो सरकार है यहाँ पर गवर्नमेंट ने कोई नया रूल लेकर आया, अब उसमें गवर्नमेंट जो है टैक्स लगा रही है, ठीक है। अब जब टैक्स लगा रही है गवर्नमेंट ने, आप समझ लो कोई सी भी यहाँ पे टैक्स वगैरह वगैरह लगाया किसी कंपनी के ऊपर, मान लो ये कोई कंपनी है एक, ठीक है, इसके ऊपर टैक्स लगा रही है और टैक्स लगाने के साथ साथ ये भी बोल रही है कि ये तो टैक्स है तुम ये 2018 से पे करोगे, 2018, 2019, 2020, ये तीन साल का पे करोगे। यानी जो पीछे की साइड से पिछले साल का भी टैक्स लिया जाता है उसको हम लोग कहते हैं रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स, जो पिछले साल का भी लिया जाता है। ओके, तो यहीं पर गवर्नमेंट ने, हमारी भारत सरकार ने इस कंपनी के ऊपर ऐसा किया, ठीक है, कि रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स लगाया जाएगा। क्योंकि इसमें होता है क्या है, देखो कोई भी मतलब ऐसा होता है कि जो कंपनी है उसके ऊपर लगाया क्यों जाता है, इसके पीछे रीज़न क्या है। कंपनी जो है मतलब कभी कभार क्या होता है, बहुत सारा गेन कर लेती है, बहुत सारा फ़ायदा उठा लेती है। किस चीज़ का फ़ायदा उठा लेती है? सरकार के कोई जो लॉज हैं, जो भी कानून है, उसके अंदर कोई ना कोई कमी रह जाती है, तो उससे कंपनी बहुत फ़ायदा उठा लेती है, जैसा वोडाफोन ने उठाया था। तो उस तरीके से जब कंपनी ढेर सारा फ़ायदा उठा लेती है, जब पता चला सरकार को बाद में, और फिर वो उस कानून के अंदर बदलाव करता है ना, मतलब सरकार जो है उस कानून के अंदर बदलाव करती है, तो वो फिर क्या करती है, वो टैक्स लगाने लगती है कि पिछला टैक्स भी तुम दोगे, तुमने इतना फ़ायदा उठाया है इसका, तो तुम पिछले साल से जब से तुमने ये फ़ायदा उठाया तब से तुम टैक्स लगातार दोगे, ठीक है, तब का पिछला भी दोगे। तो यहाँ पर ये बोला जाता है, ठीक है। तो ऐसा ही यहाँ पर कुछ ये हुआ था, लेकिन जो केन एनर्जी है उन्होंने बोला हमने कोई कैपिटल गेन नहीं किया, हमने कोई फ़ायदा नहीं उठाया, ये पहुँच गया permanent court of arbitration, PCA पहुँचा। पीसीए पहुँचने के बाद वहाँ पर केस को आगे बढ़ाया गया और आगे बढ़ने के बाद यहाँ पे मालूम चला और केस जो है निपटा। और केस कैसे निपटा, केयर्न एनर्जी जीत चुका है और इंडी-, इंडियन गवर्नमेंट को यहाँ पे पे करने सकते हैं ten thousand two hundred and forty seven crore rupees. ये था ये वाला आर्टिकल, आगे बढ़ने की ज़रूरत ही नहीं, मैंने यहीं पे ही समझा दिया, ठीक है। इसके अंदर यही बातें लिखी गई हैं और यही पूरा आर्टिकल था। ओके, तो ये क्या होता है रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स, इसके बारे में याद रखना, जो पिछले सालों से चार्ज करा जाता है। नाउ उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आता है हमारा पेज नंबर वन के ऊपर। यहाँ पर बात करी जा रही है Tamil Nadu government gives go ahead of Jallikattu. Tamil Nadu की जो सरकार है उन्होंने बोल दिया कि भाई देखो अभी देखो पोंगल का टाइम आने वाला है, पोंगल का सेलिब्रेशन आने वाला है, तो वहाँ पर जलीकट्टू सेलिब्रेट करा जाता है, जैसा आप लोग देख सकते हो बुल के साथ यहाँ पे खेला जाता है, ठीक है। तो इन सब के लिए तमिलनाडु गवर्नमेंट ने बोल दिया कि हाँ भाई आप कर सकते हो, इस, अ, पूरे के पूरे फेस्टिवल को सेलिब्रेट करोगे बेहतरीन तरीके से, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर सिक्योरिटी के ऊपर भी ध्यान दिया जाएगा कोविड नाइन्टीन को देखते हुए। ये भी बोला जा रहा है कि जो लोग हैं जो मैदान में उतरेंगे वो सिर्फ और सिर्फ तीन सौ लोग उतरेंगे, उसके अलावा और कोई नहीं उतरेगा। और वो तीन सौ जो लोग उतरेंगे उनकी पूरी अच्छी तरीके से टेस्टिंग होगी कि कोई भी कोविड पॉजिटिव ना हो। भारत सरकार की तरफ से उनको सर्टिफिकेशन दिया जाएगा कि उनका नेगेटिव टेस्ट के ऊपर, फिर उसके बाद यहाँ पे ये फेस्टिवल को सेलिब्रेट करा जाएगा। ओके, तो ये था इसमें। ना उसके बाद आएंगे हम लोग पेज नंबर टू के ऊपर। पेज नंबर टू पे आप लोगों को कुछ फार्मर प्रोटेस्ट वाले आर्टिकल दिखाई देंगे जो कि हमें रोज़ ही न्यूज़पेपर के अंदर दिखाई देते हैं, ठीक है। डेली बेसिस पे न्यूज़पेपर में आ रहे हैं फार्मर्स प्रोटेस्ट के रिलेटेड आर्टिकल, और आपको अब नहीं कवर करना है, बहुत हम लोगों ने पढ़ लिया इसके बारे में। नाउ पेज नंबर थर्टीन के ऊपर, सॉरी पेज नंबर थ्री के ऊपर, थर्टीन पे आ गए, वाह। पेज नंबर थ्री के ऊपर अगर हम देखें तो यहाँ पर आर्टिकल दिखाई दे रहा है ग्यारह लोग और पॉजिटिव पाए गए हैं यूके की फ़्लाइट से। यूनाइटेड किंगडम की जो फ़्लाइट है वहाँ से ग्यारह लोगों को और पॉजिटिव पाया गया है। नाउ अगर हम बात करें यूके इतना न्यूज़ के अंदर क्यों है, क्योंकि यूनाइटेड किंगडम के अंदर कुछ नए टाइप के न्यू स्ट्रेन्स ऑफ कोविड नाइन्टीन के वेरिएंट देखे गए हैं, यानी कि कोरोना वायरस का एक नया वेरिएंट देखा गया। और उस नए वेरिएंट का नाम क्या है मैंने आप लोगों को बताया था, B one point one point seven इस नए वेरिएंट का नाम है। और ये जो वायरस है बताया जा रहा है कि ये वायरस बहुत तेज़ी से स्प्रेड हो रहा है।
बहुत तेज़ी से ट्रांसमिट हो रहा है एक दूसरे पर्सन टू पर्सन। तो इतनी तेज़ी से स्प्रेड हो रहा है कि वहाँ के जो यूके के प्राइम मिनिस्टर है बोरिस जॉनसन, जिनका आप पिक्चर थंबनेल में देखोगे, तो जो ये इन्होंने क्या करा, इन्होंने डिक्लेयर कर दिया एक स्ट्रिक्ट लॉकडाउन की भाई सब कुछ बंद रहने वाला है, ठीक है, सब कुछ बंद रहने वाला है। क्रिसमस भी यहाँ पर आप कह सकते हो बेकार ही हो जाएगा, उन लोगों का सेलिब्रेट वगैरह नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये वायरस जो नया वेरिएंट वहाँ पे फैल रहा है वो बहुत तगड़ा है। ओके, तो उसी के लेकर बताया गया है कि जो फ्लाइट है, फ्लाइट आई है दिल्ली, तो उसमें यहाँ पर 11 लोग पॉजिटिव पाए गए हैं, तो उनके ऊपर टेस्टिंग वगैरह करी जा रही है। ओके, नाउ आगे बढ़ेंगे हम लोग, उसके बाद आएंगे एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पर ये दिया हुआ है। इस आर्टिकल के अंदर बताया जा रहा है जहांगीरपुरी और बवान ये दोनों मोस्ट पॉल्यूटेड एरियाज डिक्लेयर कर दिए गए नवंबर के टाइम पे, यानी कि नवंबर महीने का, देखो कहाँ की बात करी जा रही है, दिल्ली की। दिल्ली में कुछ जगह हैं जो कि मोस्ट पॉल्यूटेड जगह बन चुकी हैं, ठीक है। कौन से महीने की? नवंबर महीने की। नवंबर महीने में यहाँ पर देखो आप ये सारी जगह का नाम दिया गया है, लेकिन इसके अंदर जो टॉप के ऊपर है वो दो हैं, जहांगीरपुरी और बवान। तो जहांगीरपुरी का जो आप कह सकते हो स्टेटस 118 और बवान का 113। तो यहाँ पे ये नवंबर का है और ये दोनों एक सीवर कैटेगरी में है। सीवर कैटेगरी यानी कि वहाँ की एयर जो है वो बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल बन चुकी है। वहाँ की एयर के अंदर बहुत सारे हार्मफुल सब्सटेंसेस हैं, फॉर एग्जांपल PM 2.5 यानी पर्टिकुलेट मैटर, छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल्स जो कि आप अगर इनहेल करोगे, आप ब्रीथ लोगे, ब्रीथ करोगे, सांस लोगे तो आपकी बॉडी के अंदर जाकर आपके ऑर्गन्स को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। इस तरीके के पार्टिकल्स हैं। तो यहीं पर बताया गया कि दो जो मोस्ट पॉल्यूटेड एरियाज है वो कौन से हैं नवंबर के टाइम पर, तो आप लोग इनका देख सकते हो। नाउ पेज नंबर 4 के ऊपर आएंगे तो एडवर्टीजमेंट है यहाँ पर। पेज नंबर 4 पे कुछ पढ़ने लायक है नहीं हमारे लिए। पेज नंबर 5 पे थोड़ा सा महाराष्ट्र को फोकस में लाया है, काफ़ी दिन बाद महाराष्ट्र को लाया गया है फोकस में। तो जो महाराष्ट्र के अंदर जो केसेस हैं वो गिरते जा रहे हैं, ठीक है, तो काफ़ी अच्छी बात है, अगर केसेस गिरेंगे तो बढ़िया ही रहेगा। नाउ हम लोग आगे बढ़ेंगे, अब आते हैं हम लोग पेज नंबर 8 के ऊपर। यहाँ पर आप लोगों को ये आर्टिकल देखने को मिलेगा। देखो ये आर्टिकल हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, ठीक है। ये हमने अभी पेज नंबर 1 के ऊपर देखा क्या है फार्मर प्रोटेस्ट को लेकर क्या अपडेट दिया गया आर्टिकल के अंदर, न्यूज़पेपर के अंदर। उसके बाद ये वाला आर्टिकल मैं सोच रहा था यहाँ पर डिस्कस करूंगा, मैंने वहीं पर ही पेज नंबर 1 के ऊपर ही डिस्कस कर लिया रिट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन वाला, कि जो इंडियन गवर्नमेंट है उसको पे करना के पे कर, पड़, कर, करना पड़ सकता है 10,247 crore rupees to the Cairn Energy, ठीक है। देखो वही लिखा गया है, केर्न एनर्जी ने विन कर लिया है आर्बिट्रेशन अवार्ड, वो जीत चुका है परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के अंदर केस। ओके, तो ये सारे आर्टिकल्स हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। नाउ आएंगे हम लोग पेज नंबर 9 के ऊपर, और पेज नंबर 9 पे एक छोटा सा आर्टिकल ये वाला दिखेगा। यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, गुपकर अलायंस जो है वो लीड में चल रहा है जम्मू कश्मीर के डीडीसी पोल्स में। आप लोगों को मालूम होगा जम्मू कश्मीर में क्या हुआ, जम्मू और कश्मीर में इलेक्शंस हुए हैं।
उसके अंदर जो डीडीसी नया टाइप के इलेक्शंस, कौन से डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल डीडीसी के यहाँ पे इलेक्शंस हुए हैं, उसके अंदर जो गुपकर अलायंस है वो लीड कर रहा है, वो नंबर वन पे चल रहा है, ठीक है। तो जो गुपकर अलायंस है ये क्या है, देखो ये एक आप कह सकते हो संगठन है छह पॉलिटिकल पार्टीज़ का। छह पॉलिटिकल पार्टीज़ का ये संगठन है जिनको ये इस संगठन को कहा जाता है गुपकर अलायंस। और ये आपस में मिलकर ये चाहते हैं कि जो हमने अभी यानी कि भारत सरकार ने जो भी आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया, जम्मू कश्मीर को अलग करके लद्दाख अलग करा, सेपरेट यूनियन टेरिटरीज बनाई, ये जो करा ये काम गलत है। इन लोगों का कहना यह है, गुपकर अलायंस का कहना ये काम गलत है और इसको वापस रिस्टोर करा जाए। इसके अगेंस्ट यानी कि भारत सरकार के अगेंस्ट है, जो भारत सरकार ने ये आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया है उसके पूरी तरह से अगेंस्ट है ये गुपकर अलायंस, ठीक है। इसी वजह से यहाँ पर इन लोगों ने ये अपना अलायंस संगठन बनाया था और इस संगठन में जो है बहुत सारे आप कह सकते हो, अब इन लोगों का जो मेन फोकस ही है, मेन फोकस यही है कि जो भी काम करा है भारत सरकार ने, आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया है, उनको वापस लाया जाए और वापस से जैसे पहले सिचुएशन थी वैसे ही बनाई जाए, ठीक है। लेकिन ऐसी होना होने वाला कुछ नहीं है, लेकिन इनके द्वारा ये कहना है, डिमांड है इनकी। नाउ पेज नंबर टेन के ऊपर आएंगे। पेज नंबर टेन पे यहाँ पर नजर आएगा आपको close watch on visitors from UK, यानी कि जो भी यहाँ पे यूनाइटेड किंगडम से लोग आ रहे हैं, लोग विजिटर्स आ रहे हैं इंडिया के अंदर में, उनके ऊपर एक ध्यान से हम लोगों को आप कह सकते हो निगरानी रखनी पड़-, पड़ेगी। एक पर निगरानी रखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी भी है क्योंकि वहाँ पर बहुत तगड़ा ये जो वेरिएंट है, ये नया वेरिएंट वो फैला है। अगर ऐसा ना हो कि इंडिया के अंदर फैल जाए, क्योंकि वहाँ की चलो पॉपुलेशन कम है, इंडिया के अंदर पॉपुलेशन डबल है, तिबल है, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है, ठीक है। तो अगर इंडिया के अंदर की सिचुएशन आ जाती है, इंडिया के अंदर तो कंट्रोल होना बहुत मुश्किल है, बहुत तेज़ी से स्प्रेड होना चालू हो जाएगा, ठीक है। तो उसी वजह से यहाँ पर इतना फोकस में है यूके, और यूके से हम लोग इतना दूरी बना के रख रहे हैं इसी वजह से। इनफैक्ट हम ही लोग नहीं, सारी की सारी कंट्रीज़ चाह रही हैं कि यूके से अभी थोड़े टाइम के लिए दूरी बना के रखें, क्योंकि अगर ऐसा यहाँ पे सिचुएशन देखने को मिलती है, अगर ये न्यू वेरिएंट फैलता है तो फिर एक नई प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। अभी कोविड नाइन्टीन के लिए हम लोगों ने वैक्सीन बनाई है, नाउ एक नया वेरिएंट फैल, फैल जाएगा तो फिर एक नई संकट आ जाएगी सभी के ऊपर। ओके ना उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्या बताया गया है, जो आर्मी के चीफ हैं उन्होंने रिव्यू करा situation at the LAC. LAC क्या है, line of actual control. LAC इस साल बहुत ज़्यादा न्यूज़ के अंदर रहा है, क्यों? क्योंकि जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है यहाँ पर दो कंट्री के बीच में, दो देशों के बीच में लड़ाई चल रही है, वो कौन सी है, इंडिया और चाइना, ठीक है। इंडिया और चाइना के बीच में डिस्प्यूट रहा है पूरे साल एलएसी के ऊपर। तो आज तक सिचुएशन ऐसी है, ठीक है, आज तक सिचुएशन मेंटेन नहीं हो पाई है। और अगर हम बात करें चाइना के साथ तो रिलेशंस हमारे पूरी तरह से तबाह हो चुके हैं, बर्बाद हो चुके हैं, ठीक है। अब रिलेशंस ये वापस रिकवर हो नहीं सकते, 99% तो आप कह सकते हो इम्पॉसिबल है कि रिलेशंस जो हैं ये रिकवर हो पाएँ, क्योंकि चाइना ने बहुत अपनी गंदी गंदी हरकतें दिखानी चालू कर दी थी, ठीक है। ना अगर हम बात करें यहाँ पर तो इसी को देखते हुए जो हमारी आर्मी चीफ हैं ठीक है, आर्मी चीफ पहुँचे जिनका नाम है जनरल मनोज नरवणे, ठीक है। इन्होंने यहाँ पर ये पहुँचे और इन्होंने जो सिचुएशन है वो देखी पूरी एलएसी पर क्या सिचुएशन है, ठीक है, वही सब बताया गया। नाउ सिचुएशन तो इन्होंने देखी देखी, लेकिन उसके बाद देखो काफ़ी सारी चीज़ें इन्होंने वो वाली बता दी जो अभी यहाँ पे हम लोग पढ़ चुके हैं, मतलब कि ऑलरेडी कि क्या क्या सिचुएशन रही है, ठीक है। इंडिया चाइना के बीच में किस चीज़ को लेकर विवाद हुआ था। देखो हुआ क्या था कि जो चाइना है वो अंदर घुस कर आया था। सबसे पहले तो चाइना का ये काम था, चाइना एलएसी में अंदर घुस कर आ रहा था, अपनी कैंपिंग वगैरह कर रहा था, टेंट वगैरह लगा रहा था, है ना। लेकिन फिर उसके बाद जो है इंडिया ने उन्हें वापस भगाया। फिर उसके बाद से ये डिस्प्यूट चालू हो गया। ऐसा दिन भी आया जिसमें हमारे 20 जवान शहीद हुए, ठीक है। ऐसे ऐसे यहाँ पे सिचुएशन देखने को मिली है इंडिया चाइना के रिलेशंस के साथ। ओके, ना उसी की सिचुएशन को यहाँ पर देखा गया है। ना उसके बाद हम लोग बात करेंगे आगे पेज नंबर 11 के ऊपर। पेज नंबर 11 के ऊपर सारे एडवर्टीजमेंट पे आर्टिकल्स हैं, ये आप लोगों को डिस्कस नहीं करने हैं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। नाउ पेज नंबर 13 पे आएंगे, वर्ल्ड पेज के ऊपर देखेंगे दुनियादारी के अंदर क्या चल रहा है। दो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने को मिलेंगी यहाँ पर। देखो सबसे पहला क्या है, यूके की फिर से अगेन यहाँ पे इसी वजह से मैंने बोला यूके को जाकर ज़रूर देखना मैप के अंदर कहाँ पर है, एग्जैक्ट लोकेशन याद कर लेना अच्छी तरीके से। जो ये यूनाइटेड किंगडम के अंदर जो नया स्ट्रेन, नया कोविड नाइन्टीन देखने को मिला है, एग्जैक्टली यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि भाई वो जो हमारी नई नई वैक्सीन्स बन रही हैं, ठीक है, जो हमारी वैक्सीन्स बन रही हैं उन उनके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा उससे, यानी कि वो उन वैक्सीन के ऊपर, मतलब आप कहो कि वो वैक्सीन ख़राब है, अगर बन गई तो अब हमें नई वैक्सीन बनानी पड़ेगी, तो ऐसा नहीं है। तो यही बोला जा रहा है UK strain unlikely to affect efficacy of vaccine, यानी कि जो यूके का नया strain B one point one point seven का न्यू वेरिएंट देखने को मिल रहा है, उसके अंदर इतनी संभावना नहीं है कि वो जो हमने वैक्सीन बना रखी है उसके ऊपर मतलब कि उसके ऊपर पानी फेर सके। जो अपने वैक्सीन बनाई है वो मेहनत करी है उसके ऊपर पानी फेर सके, यानी कि इस वैक्सीन से भी लड़ा जा सकता है इस वेरिएंट से, ठीक है। ये जो नया टाइप का वायरस फैला है, जो हम वैक्सीन डेवलप कर चुके हैं, उससे भी लड़ा जा सकता है, ठीक है। यही चीज़ इसके अंदर बताई गई है, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पर एग्जैक्टली क्या है आर्टिकल में ये मैंने पढ़ के बता दिया है। तो आपको अब क्या करना है, बहुत से बच्चे कहते हैं सर आपने शॉर्ट बता दिया है, शॉर्ट कुछ नहीं है भाई, यहाँ पर वही चीज़ें लिखी गई हैं, इसमें मैं क्या बताऊँ, इसमें और अलावा मैं ऐसे आर्टिकल के अंदर क्या बताता रहूँ, इसके अंदर मैं घुमा घुमा के क्या क्या तुम्हें घुमाता रहूँ गोल गोल, जो एग्जैक्ट बात है वो है, ठीक है। यहाँ पे काम है मेरा कि मैं एक एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन दे सकूँ, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे सकूँ आप, जिससे आप लोग पहचान सको कि हाँ आर्टिकल में है क्या, ठीक है। तो फिर करना क्या है, डाउनलोड करो न्यूज़पेपर टेलीग्राम से, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ पर जाकर आप देखो क्या क्या चीज़ें लिखी हुई हैं, यही चीज़ें लिखी हुई हैं, यही सब कुछ लिखा हुआ है जो हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको तो एक सटीक एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है एक छोटे से एनालिसिस में। यहाँ पर मैं एनालिसिस इतना बड़ा कंडक्ट भी नहीं करता, बहुत शॉर्ट एनालिसिस रखता हूँ और सारी चीज़ आपको डिटेल में मिल जाती है, न्यूज़पेपर में मिल जाता है, तो आप आराम से मज़े में रहें, ठीक है, ज़्यादा टेंशन ना लें। यहाँ पे आर्टिकल आपके लिए सारे ही कवर करे जा रहे हैं।
नाउ उसके बाद यहाँ पर एक आर्टिकल नज़र आएगा, यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, जो पुतिन है, ठीक है, रशिया के प्रेसिडेंट, यहाँ पे प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन हैं, किसके, रशिया के। ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो रशिया के रिलेशंस हैं अमेरिका के साथ वो बिल्कुल सेम रहें जैसे ट्रंप के एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर में। यानी कि मानना यह है, देखो एग्जैक्ट क्यों यहाँ पर आर्टिकल ये बताया जा रहा है, क्योंकि बताया जा रहा है जो बाइडन जो है, जो बाइडन जो कि आज के टाइम पर नए प्रेसिडेंट बन चुके हैं यूएसए के, और वो 20 जनवरी से ऑफिस के अंदर बैठना चालू करेंगे। तो जो जो बाइडन है ये रशिया के अगेंस्ट हैं, ठीक है, किसके अगेंस्ट है, रशिया के अगेंस्ट है। रशिया से बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो बहुत बड़े दुश्मन है रशिया के, रशिया के अगेंस्ट रहते हैं बिल्कुल। तो ये देखा जा रहा है जैसे ही ऑफिस के अंदर आते हैं तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है रशिया और यूएसए के बीच में। तो उसी को देखते हुए हमारे रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन क्या बोल रहे हैं, इनकी एक्सपेक्टेशन है, ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भाई जो रिलेशंस हैं वो बिल्कुल सेम रहेंगे, ठीक है, ऐसा कुछ बवाल ना हो, ना यहाँ पर जो बाइडन कुछ ऐसा स्टेप उठाएं जिसकी वजह से थोड़ा सी प्रॉब्लम क्रिएट हो, ठीक है, तो कुछ प्रॉब्लम ना हो। तो इनकी एक्सपेक्टेशन है कि बिल्कुल सेम रहे, जैसे कि अभी डोनाल्ड ट्रंप के अंडर में जो रिलेशंस हैं रशिया के वैसे ही चलते रहें तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा आने वाले टाइम में भी, ठीक है। तो उसके बाद हम लोग बढ़ेंगे आगे, नाउ आएंगे बिजनेस पेज के ऊपर, देखेंगे इकोनॉमी से रिलेटेड कौन सा आर्टिकल है। यहाँ पे आप लोगों को देखेगा यह है इकोनॉमी से रिलेटेड आर्टिकल। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि देखो जो जीएसटी का कंपनसेशन पेबल, यानी कि जो आप लोगों को मालूम होगा जीएसटी पे करनी है हम लोग को स्टेट्स को, राज्य सरकार को जीएसटी देनी है, ठीक है, जीएसटी का कंपनसेशन, जीएसटी नहीं देनी है, जीएसटी का कंपनसेशन पे करना है। ये क्या है, सिचुएशन क्या थी आप लोगों को मालूम होगा। एक जब जीएसटी को लाया गया था तो जो स्टेट्स हैं वो मना कर रहे थे कि जीएसटी नहीं लाई जाएगी, ताकि आ, क्यों मना कर रहे थे, क्योंकि उनके जो इंडस्ट्रीज़ वगैरह है वो एकदम से डूब जाती, ठीक है, तो इंडस्ट्रीज़ वगैरह डूब जाती, तो उसके लिए जो सरकार ने क्या बोला, सरकार ने बोला चलो हम लोग जीएसटी लागू कर रहे हैं लेकिन हम तुम्हें कंपनसेशन दे देंगे, तुम्हारी कोई इंडस्ट्री नहीं डूबेगी, हम तुम्हें एक मुआवजा दे देंगे। अब वो मुआवजा हर साल दिया जाएगा, बोला गया था 2022 तक तुम्हें मुआवजा दिया जाएगा, लेकिन बीच में 2020 में आ गया कोरोना वायरस। अब यहाँ पर जीएसटी का पेमेंट ही नहीं हो पाया, जीएसटी टैक्स ही नहीं कलेक्ट हो पाया, तो कहाँ से पेमेंट होगी। तो उसके बीच में ये अभी विवाद आपको पता है, डिस्प्यूट कितना लंबा चला था, 8-10 दिन हमने लगातार डिस्कस किया था पहले, तो वही चीज़ है ना। यहाँ पे इसका बताया जा रहा है जो गैप है कंपनसेशन का, गुड्स एंड सर्विस टैक्स का जो ये कंपनसेशन पेबल है 2020 और 21 का, वो गैप 1.95 लाख करोड़ रुपीस का है। यानी अभी अभी भी इतना अमाउंट रह गया जो पे करना है 1.95 लाख करोड़ रुपीस का।
ठीक है, नाउ गाइज यहाँ पर यही बताया गया। नाउ हम लोग चलते हैं अपने एडिटोरियल के ऊपर। एक एडिटोरियल है आज का जो कि एक मात्र एक एडिटोरियल है जो कि हमें डिस्कस करना है, और वो भी उस एडिटोरियल में भी इतना दम नहीं है। ठीक है, एडिटोरियल सारे आजकल ऐसे ही आ रहे हैं। देखो पॉलिटिकल रिलेटेड एडिटोरियल आ रहे हैं, यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जम्मू कश्मीर के इलेक्शंस के बारे में, डीडीसी जो मैंने अभी बताया, गुपकर अलायंस जो है कहाँ पर एकदम लीड कर रहा है, वही सारी चीज़ें हैं। ठीक है, तो उसके नीचे फिर सारे पॉलिटिकल रिलेटेड आर्टिकल हैं। नीचे पीछे वाले पेज पे आप देखोगे वो भी काफ़ी हद तक पॉलिटिक्स से रिलेटेड है। यहाँ पे एक आर्टिकल ये है जो डिस्कस कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर तीन पॉइंट है जो कि डिस्कस करने हैं ना, तो ये भी आर्टिकल बेकार है। यहाँ पे देखो इलेक्शंस के बारे में बताया जा रहा है। देखो आज के टाइम पर बहुत सारी जगह पर इलेक्शंस हो रहे हैं। सबसे पहली बात इलेक्शंस होने भी चाहिए, क्योंकि क्या है, सबसे पहली बात डेमोक्रेसी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। डेमोक्रेसी है हमारी कंट्री में, तो फिर डेमोक्रेसी को मेंटेन करने के लिए हमें इलेक्शंस करवाने बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। डेमोक्रेसी का मतलब ही क्या है, जो लोग हैं वहाँ के, जो पीपल हैं किसी भी कंट्री के, वो अपनी सरकार को खुद चूज़ कर सकें, अपनी गवर्नमेंट को खुद चूज़ कर सकें। ठीक है, नाउ यहाँ पे जो इलेक्शंस हो रहे हैं उसको लेकर बताया गया। देखो बिहार में इलेक्शंस हुए, बहुत सारी जगह, बहुत सारी जगह पर अभी इलेक्शंस हुए हैं, बहुत सारी जगह पर चल रहे हैं और बहुत सारी जगह पर इलेक्शंस आने वाले हैं। तो उसको देखते हुए यहाँ पे बताया गया कि ये स्टेप्स उठाए जाएँ तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो सबसे मेन फोकस करा गया स्टेप्स के ऊपर, जो कि आर्टिकल में आपके लिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ है सिर्फ और सिर्फ वो ये है कि अगर इलेक्शन हो रहे हैं आज के टाइम पर पेंडेमिक के दौर में, यानी महामारी के दौर में इलेक्शंस अगर हो भी रहे हैं तो वो किस तरीके से होने चाहिए, इसको इसके अंदर डिस्कस करा गया है। वो क्या है, सबसे पहले देखो इलेक्शंस तो होने चाहिए, सही है, बढ़िया है, लेकिन यहाँ पर इलेक्शंस में देखो एकदम लॉजिक सी जनरल सी बात क्या है, जो लोग हैं वोटर हैं जो वोट देने जाएंगे वहाँ पे कंपलसरी होना चाहिए कि वो लोग एक मास्क पहने, अपना अपना मास्क पहने एक कंपलसरी होना चाहिए। अगर उन्होंने मास्क नहीं पहना है तो उन्हें वापस भेज दो, वापस भेज दो घर अगर उन्होंने मास्क नहीं पहना है तो। ठीक है, सबसे बड़ा स्टेप ये होना चाहिए। दूसरा, जो सीनियर वोटर्स हैं उनको एडवाइस करनी चाहिए कि भाई वो वोट कर सकें पहले तीन घंटे के अंदर। देखो पहले तीन घंटे में आकर ही वो वोट कर जाएं, जो सीनियर हैं, जो जिनकी एज ज़्यादा है, ठीक है, तो अगर पहले तीन घंटे में कर जाते हैं बाद में भीड़ जमा हो जाएगी, तो पहले तीन घंटे में अगर कर जाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ठीक है, in the first three hours of the voting using a separate queue lane, यानी कि अपनी अलग से लाइन बनाई जाए। जो भी यहाँ पे सीनियर वोटर्स होंगे जिनकी एज ज़्यादा होगी वो उनके लिए अलग से एक लाइन बनाकर जाकर वोटिंग करवाई जाए उनसे, तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ठीक है, और बस यहाँ पे यही दो पॉइंट बताए गए हैं, बस दो ही पॉइंट यही हैं मेन जो कि आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और एक जनरल सी बात है, ये आप लोग अपना खुद भी दिमाग लगा सकते हैं, ये बात, ये पॉइंट तो आप खुद भी लिख, अगर कुछ ऐसा आता है तो आप यहाँ पर इन पॉइंट्स को खुद भी लिख सकते हैं।
ठीक है। नाउ यहाँ पे एक और पॉइंट है इंपॉर्टेंट, सबसे ऊपर ये वाला, ये क्या है, जो भी सिक्योरिटी स्टाफ वहाँ का रहेगा, यानी जहाँ पे भी इलेक्शंस वोट वगैरह डलेंगे आपके एरिया में, जहाँ पे भी वहाँ का जो सिक्योरिटी स्टाफ रहेगा उनको प्रायोरिटी देनी चाहिए, उनको वैक्सीनेशन सबसे पहले मिलना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद ये सारे स्टेप उठाने चाहिए, मास्क पहनना चाहिए और फिर लाइन में बनाकर पहले तीन घंटे में जो भी एज्ड पर्सन है उनको वोट देना चाहिए। इस तरीके से अगर हम चलेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो वही बताया गया, वही इसका हेडिंग है, फ्री फेयर और सेफ इलेक्शंस मोटो होने वाला है इस साल का। तो गाइस इसी के साथ होता है आज का हमारा the Hindu newspaper analysis पूरी तरह से समाप्त। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा सभी कुछ। नाउ कोई प्रॉब्लम होती है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, या फिर आप इंस्टाग्राम ज्वाइन कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे आपको सर्च करना है जाके Deepak Yadav यूपीएससी कोच के नाम से। Now guys यहाँ पे अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आप कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.